इस वीडियो एपिसोड में आप समों का स्वागत है SBI क्लर्क का एक्जाम सामने है इसके बाद SBI P.O. और दूसरे एक्जाम आने वाले हैं Simplification के 10 questions आएंगे और SBI क्लर्क के previous years के आईवे questions अलग ही मानी रखते हैं मैं चाहता हूँ कि इस test को इस episode को आप test के रूप में लें 10 questions हैं इनको आप pause करें और बनाने का प्रयास करें कि ये 10 questions less than 4 minutes में बनते हैं या नहीं इससे real test होगा आपके preparation का तो आएए मैं solve भी करता हूँ आप pause करके test भी दे लेंगे उसके बाद जो नए students हैं उनको समझ में आना चाहिए दरसल हो क्या रहा है आए My dear students मैं अमर गुमार सिंग अमर सर अन अकैडमी बर भी हूँ जो एक free learning app है मैंने यहाँ पर ठेरों lessons और courses बनाये हैं जो bank, ssc और railway exam के लिए बहुत ही लावदायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप download करें अन अकैडमी learning app तो मुँ बात करते हैं, first number question से एक overall look होता है, पूरा लिखता है नहीं, first number question 12 into 19, 12 into 20 क्यों न लिखें, 12 into 20 होगा 240 और उसमें एक 12 less क्यों न कर दें, आपके मन में आरा होगा कि आखिर मैं इसको less भी तो कर सकता हूँ, कर सकता हूँ, कर लूँगा आगे, जरूत होगी तो 38 जा, यह double तो आना चाहिए, नहीं आता कोई बात नहीं, 13 फोर्जा, 52, double 108, 104, 13 फोर्जा बोले 52, उसका double 104, तो plus 104, is equal to 15 into 14, नहीं, 13 into 7, 210, plus what, हमने क्या किया, 15 into 14 को, 5 unit plus पर जब भी होता है, double करते हैं, 30 into 7 लिखा, और यह जानते हैं, कि 210 होता है, इसके अलावा, 13 into 8 समझ में नहीं आया, तो into 2 into 4 किया, so that, या into 4, फिर into 2 किया, so that, 52 into 2, यानि 104, ऐसा रिसली किया, ता कि 210 कंसर होके, 30 नहो जाए, 30 में 12 हटाए, 18 और 4, 122 नहो जाए, B is the answer, बुरी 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 बुरी, ठीक है, यह फर्स्ट में पर कुश्च्छन था, इसके बाद मिलो चलते हैं, next question ही हो, second question, 15 percent of 524, minus 2 percent of 985, plus what is equal to 20 percent of 423, कई तरीके से निकाल सकते हैं, सबसे पहले मेरे मेरे मन में आता है, मैं इसको छिनको लिखता हूँ, क्योंकि यहां पर मैं करके दिखाँगा, of 524, minus 2 percent of 985, plus what is equal to 20 percent of 423, या तो अब इसको 30 percent बनाई हो भी ठीक है, लेकिन मैं कहता हूँ, कि 10 percent क्या होता है, 52.4, 52 को अलग लेते हैं, 4 को अलग लेते हैं, इसका half add कर देते हैं, 52 में इसका half 26 add किया, तो 78 न हुआ, और 0.4 में half 0.2 add किया, तो ऐसा न हुआ, 10 percent 52.4 होता है, मेरा कहना है कि 5 percent ऐसा होगा, add कर देंगे अलग अलग, तो क्या ये 78.6 न होगा, means 15 percent ये किया गया, 2 percent, एक तरीका है, कि हम क्यों नहीं इसको 1 percent कर दें, और इसको double कर दें, 1 percent ओ, इसको half किया न, इसको double करें, 1,000 से 15 कम, तो 2,000 से 30 कम, तो 1,970 न लिखें, और 1 percent क्या 19.7 न होगा, plus, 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 what is equal to 20 percent of 423, 10 percent को 42.3 न लिखें, तो 84.6 न होगा, 78.6 इससे हट जाएगा, तो 6 न बचेगा, और ये add होगर के question mark के जगा पर 25.7 न होगा, 25.7, second of the question, 25.7, B answer. जाएगा, ठीक है, second question के बाद लोग चलते हैं, अगले question, third कियो, third question देखी, 152 into 8, third number question, हर question में, कुछ न कुछ करने के लिए है, 152.8 है, plus 228 divided by 19 का square है, यह न निकालना है, यह तो 19 से कंचल होगा, 12, 12 का square हम जानते हैं, 144, इसको कैसे करें, ऐसे न करें, इसको double कर दें, इसको half कर दें, तो 1216 न हो जाए, इसी हो गया ना, 1300, 1300, 1360 न हो जाए, 1360 न हो जाए, A is the answer, बोली, बोली, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसके बाद, अगला जो सवाल है, फोर्थ नम्बर, फोर्थ नम्बर देखिए, 38.734, plus 8.638, minus 5.19, is equal to what, पूछा है, अब लोग चाहते हैं, कि होल नम्बर का फैसला कर लें, 5, 8 से लेस हुआ, 3, and 38, 41, क्यों न लिखें, क्यों न लिखें, क्यों न लिखें, इसके बाद आपको alert रहना पड़ेगा, इस टू प्लेसेस हैं, तो क्या करें, यहाँ पर इसको 1 increase कर देते हैं, और यहाँ पर इसको भी 1 increase कर देते हैं, इससे दसमलों 20 हो जाता है, इसको यहाँ से हटा देते हैं, तो क्या यह 5 न हो जाए, जब दो पर लेस करना है, 0.2 हो गया न, नहीं समझ में आ रहा है, हाँ, क्वेश्चिन हो गया, 734, ऐसे, प्लस, पॉइंट, मतलब 0.638, माइनस 0.19, इससे हम लोग माइनस 0.20 कर देते हैं, इससे हम लोग 0.744 कर देते हैं, इसको ऐसा कर देने से क्या होता है, यह आसानी से आप 2 को यहां से लटा देते हैं, 5, यानि 0.544 और प्लस 0.638 हो जाता है, यह मुझे सम्झाना था, यह यहां करने की जरुवत नहीं, वो हम लोग ऊपर कर चुके, पालड़ी, कार चुके, 544 है और 638 है, 44 है, इसको 42 बोलें और 40 बोलें तो 82 बोलें और यह 1100, दिखे दिखे यह बोला, 5 इन 6, 1100 हुआ, 1100, 82 का मतलब यह, और इसका मतलब 42.182, 42.182, 4th रंपर, 42.182, this is the answer D, ठेक है, आगे बढ़ें, Next question, 4th रंपर हो गया, 5th रंपर, 5th रंपर तो क्यों रूट है न, वो तो 8 होता है, आपको पता रहें, तो 5th रंपर में यह 8 हो, 4th रूट का मतलब होता है, double square root, 16 का square root, 4 रूज का square root, 2, तो यह तो 2 हो, और यह square root of 576, तो 576, 24 का square root यह आपको पता है, तो यह 24 हो, यह 10 and 24, 34, 34 मतलब इस रंपर, नव तीज, ठीक है, नेक्स्ट रंपर, 6th रंपर कॉष्छन देखी, 6th है, 42 into 3.2, ठीक है, प्रैकेट में है, divided by 16 into 1.5, यह है, इसको divide करना है, हम दोग इसको कर देते हैं, double इसको 8 बना देते हैं, 8 into 3, ऐसा करने से, यह 0.4 हो गया, 3 से 14 हो गया, 14, 4 जा 56, यह नहीं कि यह हो गया, 6th नबर कॉष्छन, 5.6 is the answer, B is the answer, ठीक है, next, आए, next to question है, 7th number, 7th number, 199, देखी, plus 5 cube, divided by 4 into 4, square is equal to what, divided by 4 से कट गया, 4 into 5 cube, 2 5 score 2, 2 दे देते हैं, 500, 6 double 9 is the answer, नहीं समझे, इदर आगी, 5 cube, divided by 4 into 4, square था, इसको हमने मन में ऐसे सोचा, कि यह 2, 2 है न, एक-एक 5 को दे देते हैं, ताकि यह 10, 10 बन जाएं, और एक 5 रजाएं, तु क्या यह 500 न हुजाएं, इसको हमने कहा, 500 और यह 1 double 9, ताक मैंस कि यह 6 double 9 is the answer, 6 double 9, 6 double 9, 9, none of these is the answer, E, none of these, ठेक है, 7th number, इसके बाद, आजाएं, नेक्स्ट, 8th number, 8th number जो question है, 3 by 5, of 2 by 7, of, of, what is equal to 4, 26, हमनों एक साथ 6 से cancel करते हैं, ऐसे, और निकालते कैसे हैं, पता है, 70 into 71 by 2, 4900, 4800, 2400, 170, 85, answer, बताता हूं कैसे, 2400, 85, 2400, 85, D is the answer, बताता हूं कैसे, दरसल, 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 question mark के जगब पर 35 into 71 होना था, हमने क्या किया, 35 into 71 है न, तू से उपर नीचे multiply किया, ताकि ये सुन्दर नंबर बन जाए, 70 से 70 को multiply किया, तो 4900 हुआ, प्लस 70 हुआ, हमने ऐसा नहीं सोचा, हमने ऐसा सोचा, क्योंकि ये पूरा calculation मन में होता है, ऐसे, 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 2400, 85, यही गुआ 2400, 85, होनी, सामज़ने आया, आगे बढ़ें, 8 नंबर के बाद, 9th नंबर, 9th नंबर कुष्चिन देखी, 9.8 into 2.5 into 7.6 by 0.5, is equal to what, हमने बुलते है, 0.5 का मतलब half का मतलब 2 से, multiplication का मतलब 5 का मतलब 10 का मतलब 38 into, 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 मतलब, मतलब, मतलब 380 में 7.6 लेस्ट न कर दें, 372.4 न हो जाए, जल्दे बुलिया है, बताता हूं, 9th नंबर, 372.4 न हो जाए, यानि की D अंसर, बताता हूं कैसे, 0.5 तो उपर गया न, half, या चलिए इसको गाट देते हैं, 5 से 7.6 को मल्टिप्लाई करना, मतलब 10 से 76, 7.6 को मल्टिप्लाई करना, यानि 10 से किया, तो 76 उसका half 38, और 38 इंटु 9.8 था, इसे ही हमने लिखा, 10-0.2 इंटु 30, इसी को हमने किया, तो वो हुआ, ठीक है, 9th नंबर समिख में आ गया, और लास्ट कॉस्चिन आज का, आज का लास्ट कॉस्चिन देखिए, 10th नंबर, अब्धो लिखना पसंद करेंगे, 8.9 minus 7 cube 5.1, square plus 9.6 is equal to 7 to the power question mark, 0.1 इसे देंगे, 9, 9, 18.5 में, 5.1 less हुआ, 18 में 5, 13 point, और 5 में तो 4 न हुआ, is equal to question mark न हुआ, 13.4 is the answer, A is the answer, बताता हूं कैसे, 343 का मतलब होता है, 7 cube, इसका मतलब होता है, 7 to the power 5.5, उसी तरह से 49 to the power 4.8 का मतलब होता है, 7 square, इसका मतलब होता है, ये, और, इसका मतलब होता है, ये, ये ही पावस, डिविजन होने पर less होते हैं, मडिपिकेशन होने पर add होते हैं, तो मुझे उमीद है, कि session को आपने enjoy किया होगा, और सही समय पर आपने इस test को दिया होगा, अगर दिक्कते हैं, तो और ज्यादा practice कीजिए, आपका selection जरूर होगा, अभी भी समय है, लग जाईए, SBI क्लाक के लिए, All the best.